नमस्कार, मेरा नाम आर पद्मजा, पालवंचा बल्लेरगुड़ा उन्नत पाठशाला में हिंदी अध्यापिका हूँ। सभी को छात्रों, सभी को डिजिटल कक्षा के लिए स्वागत है। आज सातवीं कक्षा का पाठ मन करता है कविता पाठ में दूसरा भाग विश्लेषण करेंगे। तुम अपने अपनी पाठ्य पुस्तक, उत्तर पुस्तिका, कलम साथ लेकर तैयार रहिए। चलिए इस पाठ का शुरुआत करेंगे। छात्र, तुम्हारे सामने पाठ्य पुस्तक है ना? अच्छा, देखो, हम लोग जो पहले इस कविता पाठ को गायन करेंगे। तुम सभी ने मेरे साथ गायन करने के लिए कोशिश करें। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं, मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊं, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं, मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू शोर मचाऊं, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। छात्र, इस कविता का लेखक कौन है? श्री सुरेंद्र विक्रम जी है। इस कौन सी विधा में है? इस पाठ कविता विधा में है। अच्छा, आज दूसरा भाग मन करता है, दूसरा भाग के लिए स्वागत है। अच्छा, हम लोग पहले सुनो बोलो। हाँ, देखो पाठ्य पुस्तक में देखो, सुनो बोलो, सुनो बोलो, क्या सुनना और सुनकर बोलना। मैं क्या प्रश्न जिसमें जो प्रश्न पूछूंगी उस प्रश्नों को सुनकर उसका उत्तर बोलना चाहिए।
पहले पहला प्रश्न है कि तुम्हारा मन क्या क्या करने को कहता है? अच्छा, वो जो पाठ man kartha hai पाठ में पाठ आया ना, बालक के मन में क्या क्या विचार आते हैं उस उसके बारे में है। और तुमने क्या करना है? प्रश्न, तुम्हारा मन क्या क्या करने को कहता है? अच्छा बोलो छात्र, क्या क्या करने को कहता है? हाँ देखो, रंग बिरंगे पतंगों पतंगों को उड़ाने के लिए, रंग बिरंगे पतंग उड़ाना और रॉकेट पर बैठकर सवारी करना, पैराशूट से उड़कर आकाश में चक्कर काटना, है ना? ये करने के लिए तुम्हारा मन कहता है। और दूसरा प्रश्न देखो, दूसरा प्रश्न क्या है? तुम अपने घर में किसकी नकल करना पसंद करते हो, क्यों? प्रश्न फिर एक बार देखो, तुम अपने घर में किसकी नकल करना पसंद करते हो, क्यों? अच्छा बोलो, तुम अपने घर में किसकी नकल करना चाहते हो? हाँ हाँ बोलो, तुम बोलो। हाँ, पापा के जैसे नकल करना। पापा के जैसे क्या नकल करते हैं? मोटर गाड़ी चलाना आदि। हाँ ठीक कहा। और हाँ, माँ की जैसे घर की सजावट करना। हाँ बहुत अच्छा है, माँ के जैसे नकल करना और पापा के जैसे गाड़ी चलाना। अच्छा हाँ छात्र, तुम लोग बहुत अच्छा बोले हैं। और इसके बाद क्या है? हाँ देखो, पढ़ो। पढ़ो पढ़ो में क्या है? हाँ देखो, कौन क्या करता है, जोड़ी बनाओ। इसमें पढ़े के अंतर्गत कौन क्या करता है, जोड़ी बनाओ। हाँ बोले क्या है इधर? एक तरफ सूरज, चांद, तितली, कोयल, चिड़िया दिया गया है और दूसरी तरफ क्या क्या है? दूर दूर तक उड़ती है, मीठे मीठे गीत सुनाती है, आसमान में दौड़ लगाता है, शोर मचाती है, तारों पर आकर दिखाता है।
ये दोनों को क्या करना है? जोड़ी बनाना चाहिए, है ना? अच्छा प्रयास कीजिए। पहला क्या है? सूरज। पाठ में क्या है? मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं। हाँ, कहाँ है देखो, हाँ रेखा खींचो, सूरज से आसमान तक। सूरज आसमान में दौड़ लगाना लगाता है, हाँ है ना। और बाद में चांद, चांद से क्या करते हैं, क्या करना चाहते हैं बालक पाठ में? चांद तारों पर आकर दिखाता है। नीचे है ना, ये दोनों का जोड़ी बनाओ, चांद से रेखा खींचो, तारों पर अकड़ दिखाता है। और क्या है? तितली, तितली, तितली के जैसे दूर दूर तक उड़ती है, है ना। देखो, तितली से रेखा खींचकर दूर दूर तक उड़ती है। दोनों को जोड़ी बनाओ। और बाद में क्या है? कोयल, कोयल मीठे मीठे बोल सुनाना, मीठे मीठे गीत गाती है। हाँ देखो, कोयल से मीठे मीठे गीत सुनाती है। दोनों को जोड़ी बनाओ, कोयल से लेकर मीठे मीठे गीत सुनाती है, कोयल से लेकर यहाँ तक रेखा खींचो। और चिड़िया, चिड़िया शोर मचाती है। कविता पाठ में क्या है? चिड़िया के जैसे शोर मचाना, शोर मचाती है। देखो चिड़िया, चिड़िया से लेके रेखा खींचना है, शोर मचाती है। हाँ हो गया ना। सूरज से और पढ़ो, सूरज आसमान में दौड़ लगाता है, चांद तारों पर अकड़ दिखाता है, तितली दूर दूर तक उड़ता उड़ती है, कोयल मीठे मीठे गीत सुनाती है, चिड़िया शोर मचाती है। अच्छा, जो हमारा पढ़ो के अंतर्गत, पढ़ना कौशल के अंतर्गत जोड़ी बनाना हो गया। तुम सबने अच्छी तरह जोड़ी बनाए हैं। हाँ अच्छा, बाद में पढ़ो के अंतर्गत और एक प्रश्न है। हाँ देखो, कविता में बच्चे का मन क्या क्या करने को कहता है, बताओ।
छात्र हाँ बताओ। हम्म कविता याद दिलाने पर इसका अर्थ, इसका उत्तर समझ में आते हैं। हम्म कविता में बच्चे का मन क्या क्या करने को करता है, बताओ, है ना? हाँ देखो तुम्हारा उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए। कविता में बच्चे का मन क्या क्या करने को कहता है, बताओ छात्र। हाँ इसका उत्तर क्या है? पॉइंट वाइज लिख लीजिए। हाँ पहला पॉइंट है कि लिखो एक, सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाना। और दूसरा, चंदा बनकर तारों पर अकड़ दिखाना। और तीसरा, तितली बनकर दूर दूर तक उड़ना। और चौथा, कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाना। और चिड़िया बनकर शोर मचाना। चौथा, छठवा, चरखी लेकर पतंग उड़ाना। इस कविता पाठ में बालक का मन क्या क्या करने का कहता है? सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाना, चंदा बनकर तारों पर अकड़ दिखाना, तितली बनकर दूर दूर तक उड़ना और कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाना, चिड़िया बनकर शोर मचाना, चरखी लेकर पतंग उड़ाना। बच्चे समझ में आ गया? हाँ है ना? और बाद में देखो कौन सा कौन सा कौशल है इधर? लिखो। लिखो यानी लिखना है। लिखो के अंतर्गत कौन सा प्रश्न है, उस प्रश्न का उत्तर लिखना चाहिए। हम्म, अच्छा प्रश्न क्या है कि पतंग के बारे में दो वाक्य लिखो। क्या करना है लिखने के अंतर्गत? हाँ पतंग के बारे में दो वाक्य लिखना है। हम्म अच्छा बोलो पहले। हाँ क्या है? हाँ लिख लीजिए। पतंग के बारे में दो वाक्य क्या है? पतंग रंग बिरंगे रहते हैं, है ना?
पतंग रंग बिरंगे रहते हैं। और दूसरा, त्योहारों के समय बच्चे पतंग उड़ाते हैं। हो गए ना? दो वाक्य पतंग के बारे में दो वाक्य हो गया। लिखने, लिखो के अंतर्गत का प्रश्न क्या है? पतंग के बारे में दो वाक्य लिखना। दो वाक्य है, ये तुम्हारे उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए। और बाद में पन्ना पलटिए। हाँ, टेक्स्ट बुक को तुम्हारे साथ में है ना? अच्छा देखो, बाद में क्या है? शब्द भंडार। शब्द भंडार में क्या प्रश्न दिया गया है? पतंग की तरह हवा में क्या क्या उड़ सकते हैं? अच्छा हाँ बोलो, पतंग की तरह हवा में क्या क्या उड़ सकते हैं? हाँ, एक चिड़िया, पक्षी और रॉकेट, और क्या है? पैराशूट, पैराशूट और हेलीकॉप्टर भी हो गए ना। शब्द भंडार के अंतर्गत पतंग की तरह हवा में क्या क्या उड़ सकते हैं? चिड़िया उड़ सकते हैं, रॉकेट, पैराशूट और हेलीकॉप्टर। हाँ, हो गया। और बाद में देख लो भाषा की बात। भाषा की बात में पढ़ो समझो। छात्र क्या करना है तुम? हाँ, पाठ्य पुस्तक में देखकर पढ़कर समझना है। हाँ, दौड़ लगाऊं, उड़ता जाऊं, शोर मचाऊं, अकड़ दिखाऊं, कहानी सुनाऊं, पतंग उड़ाऊं। बाद में क्या है? सृजनात्मक अभिव्यक्ति। सृजनात्मक अभिव्यक्ति के अंतर्गत क्या दिया गया है? छात्र तुम क्या करना? पतंग का चित्र उतार कर रंग भरना। पतंग का चित्र उतार कर रंग भरना है। पतंग कैसे होते हैं? रंग बिरंगे होते हैं। देखे बच्चों, या देखो, पीला रंग है, हरा रंग है, लाल रंग है, सफेद रंग है पतंग है ना। हाँ, चित्र में किस प्रकार है उसी प्रकार तुम्हारा मनपसंद, तुम सृजना, तुम्हारी सृजनात्मकता के अनुसार पतंग का चित्र उतार कर रंगों से भी भर लीजिए यहाँ। हाँ, और देखो हाँ, क्या मैं ये कर सकता हूँ? अभी तक तुम सभी ने उस पाठ का व्याकरणांश और कविता कविता के अंतर्गत जो कठिन शब्द है, कठिन शब्द का अर्थ, ये सभी समझ में आ गया ना? कविता का गायन भी हम लोग किए हैं। इधर देखो, कविता गा सकता हूँ। छात्र बोलो हाँ या नहीं? हाँ हाँ ठीक है, कविता तुम सब गा सकते हैं, है ना? इसलिए हाँ लिख लीजिए। बाद में कविता का भाव अपने शब्दों में बता सकता हूँ। कविता का भाव भाव क्या है? बालक ने क्या बताया पाठ में? बालक के मन में जो करने के लिए कल्पना किए है, उस अनुभवों को अपने शब्दों में बता सकना है ना? हाँ, समझ में आ गया। इधर देखो, हाँ या नहीं? हाँ, बता सकते हैं। और कविता के शब्दों से वाक्य बना सकता हूँ। कविता में जो शब्द आए ना, उड़ना, सुनना जैसे शब्दों का वाक्य, जो कठिन शब्द है इस शब्दों का वाक्य बना सकते हैं, है ना? इसलिए क्या लिखना? हाँ लिख लीजिए। अच्छा ठीक है ना, हो गया हमारा पाठ आज। मन करता है पाठ का दूसरा भाग हो गया। फिर एक बार उस कविता पाठ को पढ़ेंगे, मेरे साथ पढ़ने के लिए प्रयास कीजिए। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं। मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊं। मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। मन करता है चिड़िया बनकर चींची चूंचू शोर मचाऊं। मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। अच्छा, मैं इसके साथ समाप्त कर रही हूँ। छात्र, हाँ, धन्यवाद।